अगर आप NEET ki preparation कर रहे हो तो आप जरूर जानना चाहोगे कि कौन से बुक से हमको प्रैक्टिस करना चाहिए जिससे हमारा NEET में अच्छा मार्क्स आ सके। बहुत सारे बच्चों का ये डाउट रहता है जब हम कमेंट का रिप्लाई करते हैं और वो पूछते हैं कि सर हम किस बुक से पढ़ें और किस किताब से हमारे लिए पढ़ना सही होगा, किस किताब से हमारे लिए क्वेश्चन प्रैक्टिस सही होगा। और बार बार ये कमेंट कम से कम दिन में दस कमेंट या बीस कमेंट तो आ ही जाता होगा। तो बच्चों आज मैं आपको बताऊं कि मेरा उद्देश्य मतलब किसी बुक का एडवर्टाइजमेंट नहीं है। पहले नंबर तो आप ये जान लीजिएगा कि मैं किसी भी किताब का मतलब एडवर्टाइजमेंट नहीं करना चाहता हूं, लेकिन चूंकि ये सवाल इतना ज्यादा आ गया और इतनी बार आ गया कि बच्चे बार-बार इस चीज के लिए लालायित हैं जानने के लिए कि कौन सा किताब ऐसा है, कौन सा बुक ऐसा है जिससे जब हम तैयारी करें तो तैयारी करने में बहुत सहायक हो। तो चलो स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो और बताता हूं कि अगर आप NEET ki preparation कर रहे हो तो आपके लिए कौन सा किताब सही होगा, कौन सा बुक सही होगा, लेकिन मेरे अनुसार, मेरे अकॉर्डिंग जो मैंने अनुभव किया है, ठीक है ना। तो चलो स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। हेलो स्टूडेंट्स, मैं Anoop Rai, मेरे यूट्यूब चैनल Sparkup Classes पर आप सभी लोग का स्वागत है। तो जैसा कि आपने स्टार्टिंग में सुना होगा कि NEET के लिए कौन से किताब से पढ़ाई करें जिसकी वजह से आपकी थ्योरी भी अच्छे तरह से तैयार हो सके। दूसरी बात है कि क्वेश्चन प्रैक्टिस बहुत ज़्यादा हो सके, क्योंकि थ्योरी सिर्फ तैयार रहना आ, मतलब आधा अधूरा बात है। थ्योरी तैयार होने के बाद क्वेश्चन किससे प्रैक्टिस करें जिसके कारण जब हम एग्जाम में बैठें तो धड़ाधड़ क्वेश्चन करें। लेकिन उसके पहले मैं आपको ये बता दूं कि मैंने एक वीडियो में कहा था कि अगर आपको NEET के लिए इंपॉर्टेंट टॉपिक पर वीडियो चाहिए कि फिजिक्स में, केमिस्ट्री में और बायो में कौन कौन से इंपॉर्टेंट टॉपिक्स है, उस पर अगर वीडियो चाहिए तो आप कमेंट करो। मैम जो है केमिस्ट्री और बायो का बना देंगी और मैं फिजिक्स का बना दूंगा, क्योंकि जो लोग जिसके टीचर हैं उसको उस सब्जेक्ट में ज़्यादा पकड़ है, उनको उसके बारे में ज़्यादा समझ है कि हाँ ये चीज़ें इंपॉर्टेंट है, ठीक है ना। तो हम दोनों लोग मिलकर एक ही वीडियो में बना देंगे, तो कोई वहां कहीं कोई टेंशन नहीं है, आप लोग कमेंट करिए। तो मैंने एक वीडियो में कहा था तो उसमें कमेंट आया, लेकिन उतना कमेंट नहीं आया जिसकी वजह से मैं वीडियो मुझे लगे कि इंपॉर्टेंट है बनाना, क्योंकि जब आप कमेंट करते हो तो मुझे पता चलता है कि स्टूडेंट क्या चाहते हैं, क्योंकि क्योंकि हमारा क्या उद्देश्य होता है कि बच्चों की जो इच्छा है, बच्चे जो चाहते हैं, हम लोग उसके अकॉर्डिंग चलें, ठीक है ना। तो आप लोग कमेंट करिए जिसकी वजह से इंपॉर्टेंट टॉपिक्स पर वीडियो बना दिया जाए। वैसे कुछ कमेंट आया भी था लेकिन उतना कमेंट नहीं आता जिसकी वजह से इस, इसमें एनर्जी का विस्फोट हो सके और इस पर वीडियो बन ही जाए। खैर बात करते हैं कि NEET के लिए कौन से किताब की मतलब जरूरत है। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि आपका जो न्यू एनसीईआरटी है, ठीक है ना, जो कि कोविड के बाद आपने देखा था बहुत सारे टॉपिक्स पहले का डिलीट कर दिया गया, तो आपको न्यू एनसीईआरटी से पढ़ाई करनी है ग्यारह का और बारह का, मैं फिजिक्स भी, केमिस्ट्री भी और बायो भी, ठीक है ना। तो फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायो आपको न्यू एनसीईआरटी से तैयार करना है। आपको सारी थ्योरी जो है इससे तैयार कर लेना, आप इतना जान लीजिए। खैर इतना बात तो सब लोग जानते होंगे। वैसे अब मैं दूसरा जो अपने अनुभव से बताने जा रहा हूं, क्योंकि आठ सालों तक हमने भी बच्चों को पढ़ाया, ठीक है ना, दो हज़ार के बाद मैंने सिर्फ स्टूडेंट को पढ़ाया, तो उसमें बहुत सारे NEET के स्टूडेंट भी रहते थे, लगभग सेवेंटी परसेंट तो NEET के स्टूडेंट रहते थे और थर्टी परसेंट मैथ के स्टूडेंट रहते थे, ठीक है ना। तो उन लोगों से बात करते मिलते जुलते काफ़ी अनुभव हो गया। तो मैं आपको बता दूं कि एक आता है इररलेस करके, यूनिवर्सल इररलेस करके बुक, ठीक है ना, बहुत मोटा मोटा बुक होगा, उसमें थ्योरी नहीं दिया होगा और थ्योरी मतलब बहुत थोड़ा सा दिया रहता है, एक से दो पेज, जैसे मेन मेन जो फार्मूले हैं उसी के बारे में दे देगा, मेन मेन जो हेडिंग है उसके बारे में दे देगा। जैसे कैसे किसी मतलब कोई अगर आप देखते होगे अच्छी किताब होती होगी तो लास्ट में उसके समरी देता है, तो उसी समरी टाइप का उसमें थ्योरी रहेगा, लेकिन उसमें क्वेश्चन एक एक चैप्टर पे पाँच पाँच सौ क्वेश्चन, छः छः सौ क्वेश्चन, किसी में चार सौ क्वेश्चन, किसी में एक हज़ार क्वेश्चन होगा, और फिजिक्स का भी होगा, केमिस्ट्री का भी होगा और बायो का भी होगा, और सारे क्वेश्चन आपके मतलब जो NEET के तरह आते हैं मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन उसी टाइप का ही होगा। तो आपके क्वेश्चन प्रैक्टिस के लिए वो बहुत ज़्यादा सही है। तो मैंने आपको दो बता दिया। एक तो थ्योरी के लिए अगर देखा जाए, अगर आपको थ्योरी बहुत अच्छे से तैयार करना है तो आपका जो न्यू एनसीईआरटी है फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायो, उसको आप घोल के पी लो बाबू, हंड्रेड परसेंट है कि आपका NEET निकल जाएगा। और वहीं अगर हम बात करें क्वेश्चन प्रैक्टिस के लिए तो मैंने जो इररलेस यूनिवर्सल बताया है, आप इस पर प्रैक्टिस करो। लेकिन फिर मैं कह रहा हूं कि आप ये मत जाना कि मैं एडवर्टाइजमेंट कर रहा हूं, मैं पैसे लिया हूं इस किताब वाले से और मैं बता रहा हूं, ऐसी कोई बात नहीं। आप हमारे भी बिलीव करिए, ये किसी भी प्रकार का एडवर्टाइजमेंट नहीं है। नहीं तो अगर अगर ये एडवर्टाइजमेंट होता तो मैं इस वीडियो में ये बात ही नहीं करता कि एडवर्टाइजमेंट की, समझे कि नहीं समझे। तो ये एडवर्टाइजमेंट नहीं है, लेकिन चूंकि आपकी भविष्य का हमें भी चिंता होनी चाहिए, तो इस वजह से क्या बोलते हैं हम आपको बता देना कि आप इस किताब को पढ़ें जो मेरी अनुभव का ही है। तीसरा एक और भी है, आप जानते होंगे एनसीईआरटी फिंगर टिप्स, ठीक है ना, आपने इसका भी नाम सुना होगा, नहीं सुने हो तो सुन लो और अपना क्या बोलते हैं यूट्यूब वगैरह पे सर्च कर लेना। तो एनसीईआरटी फिंगर टिप्स में भी जो क्वेश्चन आते हैं उसमें के भी क्वेश्चन मतलब NEET लेवल के क्वेश्चन होते हैं और NEET की तरह ही होते हैं, तो आप ये क्या बोलते हैं आप तैयारी कर सकते हो। और लास्ट अगर एक और भी जोड़ दूं तो पीवाईक्यू यानी कि प्रीवियस ईयर जो क्वेश्चन है, आप पीवाईक्यू सारे के सारे कहीं से डाउनलोड कर लो, कहीं से भी मंगा लो। आप लोग हमसे ज़्यादा जानकार होंगे कि कैसे क्या बोलते हैं पीवाईक्यू आएगा। बहुत सारे ऐसे भी क्या बोलते हैं बुक के शॉप होंगे जहां हो सकता है पीवाईक्यू के साथ क्या बोलते हैं किताब भी आता हो NEET का, ठीक है ना। तो आप जाके वहां से वो जो किताब है वो आप लेते आओ। किताब का मतलब बुक, थोड़ा सा मैं हिंदी लैंग्वेज बोल देता हूँ तो इसलिए आप लोग ये मत सोचना कि आ, सर जो है क्या बोलते हैं किस लैंग्वेज बोलते हैं। आ, मेरी जो पढ़ाई लिखाई हुई है वो हिंदी मीडियम से हुई है, इसलिए मेरा आ, मतलब जो आप देखते होंगे लैंग्वेज होता होगा वो मैक्सिमम हिंदी टाइप का ही रहता होगा। मैं इंग्लिश वर्ड थोड़ा कम यूज कर पाता हूँ क्योंकि मैं हिंदी मीडियम के स्टूडेंट रहा हूँ, तो उन्हीं के बीच में बैठा था और उन्हीं के बीच का माहौल रहा है, तो बहुत ज़्यादा कुछ अलग बनने का प्रयास नहीं करता हूँ, जैसा हूँ वैसा ही हूँ। तो किताब बुक आप समझ जाइए जो भी आप समझते हैं, लेकिन उद्देश्य वही है, कोई किताब कहे या बुक कहे तो बात एक ही है। क्योंकि बहुत सारे बच्चे कमेंट भी कभी कभी कर देते हैं कि सर आप हिंदी का बहुत ज़्यादा यूज करते हैं, ठीक है ना, आप क्या बोलते हैं थोड़ा सा इंग्लिश वर्ड बोलिए, इंग्लिश तरह से बोलिए। तो स्टूडेंट मैं मेरा जब रहन सहन उसी टाइप से रहा है जहाँ मैं पला बढ़ा हूँ, मेरे माता पिता, मेरे गाँव का माहौल, और जहां मैं पढ़ाई किया मेरे वो स्टूडेंट्स का माहौल तो हिंदी टाइप का ही रहा है, तो इसलिए हिंदी लैंग्वेज मेरे से ज़्यादा निकलेगा, मैं उतना ज़्यादा इंग्लिश वर्ड का यूज नहीं करता होगा, ठीक है ना। तो प्लीज़ हमें माफ़ करिएगा इसके लिए, बट आप समझ रहे होंगे कि मैं क्या कह रहा हूँ, ठीक है। बट कोशिश करता हूँ कि मैं कुछ वर्ड ऐसे यूज कर सकूँ जिसकी वजह से जो इंग्लिश मीडियम वाले बच्चे हैं उनके लिए कोई दिक्कत ना हो, तो चाहे हिंदी मीडियम का हो चाहे इंग्लिश मीडियम का हो, बात समझ समझ में आ रहा होगा। तो मेरे हिसाब से चार चीज़ से अगर आप तैयारी करें तो आपके लिए बहुत ही सहायक है। तो पहला चीज़ मैंने क्या बताया, एनसीईआरटी का पूरा थ्योरी और जो उसके क्वेश्चन दिया होता है वो आप देख लीजिए। दूसरा आपका जो एररलेस यूनिवर्सल बताया, इसका फिजिक्स का भी किताब आता है, केमिस्ट्री का भी और बायो का भी, और बहुत सारे इसमें क्वेश्चन होते हैं, तो आप इससे प्रैक्टिस करिए। तीसरा मैंने बताया जो एनसीईआरटी फिंगर टिप्स होता है, और चौथा आप देखे होंगे मैंने बोला प्रीवियस ईयर क्वेश्चन से आप तैयारी करिए। तो प्लीज़ ये चार चीज़ से आप बहुत अच्छे से प्रिपरेशन करिए। मैं कह रहा हूँ कि अगर आप मेहनत करेंगे तो रिजल्ट किसी ना किसी रूप में ज़रूर आएगा और आप ज़रूर सफल होंगे। तो बस आपको मेहनत करना है, आपको परिश्रम करना है, आपकी मेहनत में कमी नहीं होना चाहिए, तो आपको अच्छे से मेहनत करिए। तो ठीक है स्टूडेंट, बहुत दिनों से आप लोग कह रहे थे तो मैं सोचा क्यों ना इस पर वीडियो बना दूं। अगर इसमें भी कहीं कोई दिक्कत हुआ हो, कहीं कोई परेशानी हुआ हो, आपको लगा हो, अपना भी कोई सजेशन आप दे सकते हो कि मतलब कोई किताब, किसी बच्चे का अनुभव कि ये किताब बहुत अच्छा है, ये बुक बहुत अच्छा है, तो आप जरूर कमेंट में सजेस्ट करिए, और जिससे और भी लोग देखें कि हाँ ये भी किताब है जो NEET के लिए काफ़ी अच्छा है। वैसे तो किताब सब अच्छे होते हैं, लेकिन फिर भी इनमें से मैंने जो चार रखा है तो बहुत अपने अनुभव से रखा है, ठीक है ना। तो आप इसे एक बार पढ़कर और इसे लगाकर देखें, कहीं कोई समस्या नहीं आएगा। तो ठीक है, इस वीडियो में इतना ही। हाँ, कमेंट करना मत भूलना। मैंने बोला था कि अगर NEET के लिए इंपॉर्टेंट टॉपिक चाहिए, फिर याद दिला दे रहा हूँ, तो आप लिखना NEET इंपॉर्टेंट टॉपिक्स, तो हम लोग इस पर वीडियो बना देंगे। इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।